वेलो गाइज वेल्कम बैक तो अनलो व्लाग बल्लेश्वा ट्रेप और आज हम जा रहे हैं बलाराम गड़ी बलाराम गड़ी में हम राधक हमें एक राधक्रिश्ण का टेंपल जा रहे हैं जो कि बहुत सुन्दर है मैंने सुना था तो बहुत चुके हैं हम इस टेंपल में यह देख सकते होई हैं यहां का एंटर गेट चलिए चलते हैं अभी अंदर यह देख सकते हैं वह फूट फूट विलर पार्किंग जरा सदूर है यह है तंपल और यह और यह जो आप ताला जैसा ही कुछ देख रहे हो यह मुझे लगता है आप पर बूटिंग वह बूटिंग कर सकते हो आप और मुझे जो लगता है यहां पर मचलिया भी होंगी यह देख सकते हो आप यहां पर बूटिंग भी कर सकते हैं कितनी सारे मचलिय यह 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 जैसा सोचा था उचसे भी जादा मचलिया यह यह जैसे कि गोल्डन ब्लैक ऐसे हो मुझे तो बहुत ही मज़ादा मज़ा रहा है मचलिया इंको देखके इसका एंबियंज बहुत ही जादा सुन्दर है मुझे तो बहुत जादा अच्छा लगा देख सकते हैं कितना सुन्दर तो पहले हम मंदर घुम लिटें तो चलिए दर्शिर कर लेते हैं तो आप देख सकता है गनेश जी और में राधा कृष्ण उधर राधा कृष्ण का में स्टैच्चू यह देख सकते हैं हनुमान जी यहाँ जो सारे के सारे भगवान के जो स्टैच्चू है ना सारे के सारे मावल से बने हैं और बहुत ही जादा अट्रैक्टिव लगते हैं तो यह देख सकते हैं आप वही पॉर्ण की खुब्सूरत मच्छियां तो आप मैं इन सब को खाना देने वाला हूँ मैं डेफिनेटली इसमें बोटिंग करूंगा क्यूंकि यह इतना जादा सुन्दर लगता है ना यह मंदिक के चारों तरफ का वियो है तो मैं बस घूम रहा हूं थोड़ी देर यह पर कर दो यह कर दोड़ी करने मतिश्से हूँ यह पर मंदिर के अलावा चिल्डर्न्स का एक प्ले अरिया है और यह एक स्मॉल सज्जू यह देखिए जिराव डाइनोसौर यह टर्की रैबिट्स यह देखिए यह राटर्की कितना अलग दिखता है और यहाँ पर बहुत सारे टाइपस के अनिमल्स हैं तो उसके पास यह एक प्ले अरिया है यह रहा यह हैं है इसके पास एक होर्स यह रहा एक डियर को बड़ा वाला डियर कि अस्लाइड यहां पर बहुत ज्यादा कुछ है मुझे यह जगह बहुत ही ज़ादा पसंद आई तो मैं आपको बता दू यह यहां का सबसे मोस्ट फेमस और अट्रैक्टिव पिकनिक स्पाट है यह जो आप देख रहे हो यह बहुत चादा च्छोटा सा एक आम्यूजमेंट पाक है तो यह रहा यह च्छोटा सा आम्यूजमेंट पाक यहां पर टॉइ ट्रेन है बहुत सारे अलग-अलग तरीके के जूले हैं तो मैं भी आ गया यहां पर बूटिंग करने तो मुझे तो बहुत ही जादा मजा रहे हैं पानी के पूरे बीच में रहके मंदिर को चारा तरफ से देखना मुझे बहुत ही जादा मजा रहे हैं तो मैं भी और थोड़ा सा बोटिंग करके यहां से मिती हूंगा मुझे बोटिंग करना बहुत ही जादा मज़ा आता है I'm enjoying this और मैं भी पेडल कर रहा हूं तो यहां का विव कितना जादा amazing और stunning लग रहा है पूरे पानी के बीच में इरा मंदर और बहुत जादा amazing जिएक तो मैंने 10 रुपए का मचली का खाना खरीद लिया है यहां पर सब कुछ मिल जाता है और देखते हैं यहां पर से मचली को खाने देना कितना मज़ा आता है तो कैसे खाने पर टूट पड़ रहे हैं आप देख सकते हैं सारे मचली एक साथ आ गए हैं यहां देख सकते हैं मैं तो बहुत ही जादा इंजोई कर रहा हूँ ऩुरूaking भर ने भीज़स देख सकते हैं पाने समय हैं ओिधक साही है तो क्ण़ष मेरा तेख सकत टोस सब कर दोुःब बस मच्चियों का खाना हो गया हम मैं जा रहा हूं उस शोटे से अमीजमेंटर के टोई ट्रेन Q enjoy करने देखते हैं तो आये चलते हैं व bekommt पहुंचने वाले हैं यस छोटे से अमीजमेंटर पार्के तो यह रहा ऐस खूइजमेंटर पार्क तो मैं टॉइटरेंड में बैठ चुका हूँ और टॉइटरेंड के टिकेट का रुपीज है सेफ 20 रुपीज तो ट्रेंड स्टार्ट होने बाला तर ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है अब मुझे तो बहुत ही जाजा मजा रहा तो इस टॉइटरेंड के बाद में लंच करने जाओंगा तो आज के बाद को मैं यही पर एंड करता हूँ तो मिलते हैं एक और मेरे वीडियो के साथ ता ता बाई बाई प्लीज डू लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्स फो वाचिंग बाई बाई